हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome to my new video. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी बच्चों के लंच बॉक्स के लिए एक बहुत ही अमेजिंग रेसिपी, जिसकी सबसे बड़ी बात यह है कि वो होगी बजट फ्रेंडली। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने ले लिया तकरीबन तीन पाव यानी साढ़े सात सौ ग्राम चिकन बोनलेस, और इसमें मैं डालूँगी तकरीबन दो से तीन टेबलस्पून टिक्का मसाला नेशनल का, ठीक है। और यह हम चिकन को मैरिनेट कर रहे हैं। एक टीस्पून के मुताबिक तकरीबन मैंने इसमें सॉल्ट डाल दिया था, और यहाँ पर एक चाय का चम्मच ही मैं इसमें डाल दूँगी पिसा हुआ गरम मसाला। जो अगली चीज़ हम इसमें ऐड करेंगे ना वो है लहसुन अदरक का पेस्ट, और उसके साथ ही हम डाल देंगे तकरीबन एक से दो टेबलस्पून सोया सॉस। ये जो रेसिपी है ना ये इतनी यम्मी बनने वाली है कि आपकी सोच है, आपके बच्चों को इतनी पसंद आने वाली है, इतनी पसंद आने वाली है। और यहाँ पर जी हमने इसमें एक से दो टेबलस्पून ऑयल के भी ऐड कर दिए हैं। तो मैं कह रही थी कि आपके बच्चों को ना ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, क्योंकि बहुत आजकल ये इशू बना हुआ है कि बच्चे ना के एन एन्स पे लगे हुए हैं। यहाँ पे मैंने इसमें तकरीबन हाफ़ टी स्पून ब्लैक पेपर भी ऐड कर दी थी। तो के एन एन्स में क्या है कि वो बहुत ही ज़्यादा ना फ्लेवरफुल होता है। जब हम घर की चीज़ें बनाते हैं ना तो बच्चों को वो फ्लेवर्स नहीं आते और बच्चों को पसंद नहीं आते। अब हम ने ना इस मैरिनेटेड चिकन को ग्रिल कर लेना है। ग्रिल करने के लिए मैं आपको बताती हूँ, आपने ना चिकन को लो फ्लेम पर ढक के रखना होता है ताकि वो अपना सारा पानी जो है ना वो छोड़ दे। और यहाँ पर जी बन रही थी शाम की रोटियाँ। तो यही है ज़िंदगी का असूल, हर वक्त कोई ना कोई काम ना किचन में भी चल रहा होता है और घर में भी चल रहा होता है। तो यहाँ पे जी हमने कर लिया था जब चिकन का पानी ड्राई और उसको कर लिया था श्रेड। अब आ गए हैं जी हम प्रिपरेशन पे फिलिंग की। यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़ा प्याज चॉप हुआ हुआ, छोटे हैं दो ले लें। प्याज चॉप करने के बाद हमने इसमें two to three tablespoon oil डालना है, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डालना। और उस प्याज को ना नरम कर लेना है, ट्रांसलूसेंट कर लेना है, ठीक है। प्याज को हल्का सा भी फ्राई मतलब ब्राउन नहीं करना, सिर्फ हमने उसको नरम करना है। यहाँ पे आगे जी नाया कहती मम्मा मुझे करने दो, मैं कहा पीछे हो जा, तुम लोगों की वजह से वैसे ही नहीं वीडियो बनती, तो मुझे खुद ही वीडियो बनाने दो। यहाँ पर मैंने इसमें डाला था एक टेबल स्पून मैदा, एक से दो टेबल स्पून आपने इस प्याज को फ्राई करने के बाद, नरम करने के बाद इसमें मैदा डालना है और तकरीबन हाफ़ कप ना आपने इसमें मिल्क डालना है। रेसिपी को ना आपने एग्जैक्ट फॉलो करना है अगर आपको बहुत ही अमेजिंग ब्रेड रोल्स चाहिए, ठीक है। यहाँ पर हमने दूध डालने के बाद क्या किया, इसमें कोई नमक मिर्च कुछ भी मैंने नहीं डाला। अब या तो आप इसमें चिकन शामिल कर दें इन प्याज़ों को प्याज़ों में चिकन शामिल कर दें या चिकन में प्याज शामिल कर दें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरे ना सिर्फ बर्तन का मसला था। अब आपने जी इसे हिलाई जाना है, हिलाई जाना है, हिलाई जाना है। जब भी मैं अपनी वीडियो देखती हूँ मुझे इतनी हैरत होती है कि मैं हांडी में इतना चम्मच क्यों हिलाती हूँ। यहाँ पे मुझे ना ऐसे लग रहा था कि इसमें दूध थोड़ा कम है, यानी ये ड्राई ड्राई फील हो रहा था, तो मैंने इसमें मिल्क जो है ना वो थोड़ा सा और ऐड कर दिया। फ्लेम जो है वो मीडियम पे था और फिर मैंने इसके अंदर डाली दो चीज़ें। वो दो चीज़ें हैं जी, चिली सॉस और सोया सॉस। ये जो टिक्का मसाला हमने इसमें डाला है ना, इसने इसके फ्लेवर को जो इन्हेंस करना है, छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, कुछ चीज़ ना डालना, कोई चीज़ डालना, इसी से रेसिपी बनती है, ठीक है। तो बेसिकली रेसिपी वीडियो बनाने का मकसद यही है कि आप हर स्टेप को समझ लें, इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि रेसिपी वीडियोस में इधर उधर की बातें कम से कम करूँ। यहाँ पर जी मैं इसे हिलाई जा रही हूँ, हिलाई जा रही हूँ, हिलाई जा रही हूँ, पता नहीं मुझे क्या मसला है, मुझे खुद हैरत होती है देख के कि कोई इतना क्यों हिलाता है। अच्छा जी, अब आ गई फिलिंग तो हमारी हो गई बिल्कुल हंड्रेड परसेंट रेडी। अब आ गई ब्रेड की बारी। तो हमने लेनी है जी एक लार्ज ब्रेड, दो सौ रुपये की ब्रेड आएगी और छः से सात सौ रुपये का ना चिकन आएगा। तो टोटल जो आपका ख़र्चा आना ना इसको बनाने में वो एक हज़ार के बीच में आएगा और दो दर्जन Chicken Bread Rolls जो हैं वो बन के तैयार हो जाएंगे। अगर आप इसमें चीज़ डाल रहे हैं ना तो ढाई सौ रुपये की चीज़ का लगा लें तो ट्वेल्व फिफ्टी इसका जो है वो टोटल एक्सपेंस चला जाएगा। यहाँ पे जो हमने ब्रेड के किनारे काटे थे ना, उसी का हमने ब्रेड क्रम्स बना लेना है, क्योंकि हम बना रहे हैं बजट फ्रेंडली रेसिपी। और ब्रेड्स के सारे पीसीस को किनारे काट कर मैंने रुमाल के अंदर रखी जा रही थी और उसको ना मैंने कर लिया था। अभी आपने देखा क्या <laughs> बेल लिया था। अच्छा जी, अब बारी आ गई है इनको रोल करने की और किचन में ना जगह ही नहीं बन रही थी, कहीं कुछ पड़ा हुआ था, कहीं कुछ पड़ा हुआ था, तो छोटे किचन का ना ये बड़ा मसला होता है। चीज़ें चुक चुका के बीच में मैंने जी जगह बना ही ली फाइनली। और अब हम इसके अंदर रखेंगे ब्रेड के पीस में फिलिंग। और सबसे पहले ना मैंने इसे पानी से बंद करने की कोशिश की, तीन तरीक़ों से मैंने इसे बंद करने की कोशिश की जी। यहाँ पे मैं इसको लगा रही हूँ हल्का हल्का पानी, जैसा कि यूट्यूब में रेसिपी वीडियोस में दिखाते हैं। सही वैसे ही हमें पागल बनाते हैं, कोई नहीं इससे बंद हो रहे थे। अच्छा ये जो रेसिपी है ना ये ऑलमोस्ट मेरी अपनी है, मगर ब्रेड को बंद करने का तरीका जो है ना वो मुझसे मतलब मुझे लग रहा था कि ये पानी वाला तरीका ट्राई करना चाहिए, अंडे से ही मैं इसे बंद करूँगी, अभी आप देखेंगे। तो यहाँ पे मैं इसको पानी लगाई जा रही हूँ, लगाई जा रही हूँ, लगाई जा रही हूँ कि भाई बंद हो जा, पर इसने कहा कि मैंने तो बहुत ही सताना है बंद होने के लिए। तो ये जो तरीका है फूड फ्यूजन वालों ने भी दिखाया I think पानी से बंद करें, तो मुझे ये तरीका कोई इतना अच्छा नहीं लगा। फिर मैंने ब्रेड को फुल गीला करके मैंने कहा चलो जी अब ये वाला तरीका ट्राई करते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं मैंने ब्रेड के अंदर गीला करने के बाद रखी और ये हमने इसको दबाया। इस तरीके से बहुत अच्छी तरह बंद तो हो जाता है बड़ी जल्दी से, मगर ब्रेड इतनी मॉइस्ट हो जाती है तो मुझे तो ये भी तरीका पसंद नहीं आया।
फ्रीज़ करने के बाद तो वो ज़ाहिर सी बात है उसका मॉइस्चर ख़त्म ही हो जाता है। मुझे जो तरीका सबसे बेस्ट लगा है वो है अंडे से बंद करने वाला तरीका और मैं भी इसी तरीके से ही मोस्टली बंद करती हूँ। रोल पट्टी को भी मोस्टली अंडे से या मैदे से हम लोग बंद करते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जी मैंने डाल लिया चिकन की फीलिंग और ये अंडा जो है ना हमने ब्रेड को चारों तरफ लगाना है। ब्रेड को बिल्कुल भी आपने गीला नहीं करना, ठीक है। और ये हो गए जी बड़े ही ज़बरदस्त हमारे रोल रेडी। इनकी स्पेशल बात यह है कि जो दूसरे रोल्स होते हैं ना वो जब आप लंच बॉक्स में रखते हैं तो वो क्रिस्पी, उसका क्रिस्पीनेस ख़त्म हो जाती है और फिर तो उसको खाने का दिल ही नहीं करता। तो ये क्योंकि ब्रेड है तो वो फ्राई होके इतनी मज़े की बन जाएगी कि बच्चा मतलब फ़ैन हो जाएगा आपका कि भाई हमें आपने क्या बना के लंच बॉक्स में दे दिया है। अब वही ट्रेडिशनल स्टेप, अंडा लगाया, ब्रेड क्रम्स लगाए, अंडा लगाया, ब्रेड क्रम्स लगाए। यहाँ पे ना मैंने ब्रेड क्रम्स के अंदर थोड़ा सा ना मैदा ऐड कर लिया था क्योंकि जो मेरे ब्रेड क्रम्स थे वो होममेड थे। तो आप ये करें ना करें, बाहर के ब्रेड क्रम्स यूज़ करें। ये हो गए जी हसन के लिए रेडी जिसमें चीज़ नहीं है। अब हम वो ब्रेड रोल्स बनाएंगे जिसमें होगी चीज़, क्योंकि मेरी बेटी को पसंद है चीज़ और बेटे को नहीं है पसंद चीज़। तो ऐसे करते हैं बच्चे माँ बाप को ब्लैकमेल और पागल, और माँ बाप हो भी जाते हैं, पता नहीं क्यों हो जाते हैं। अच्छा जी, अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैंने इस सारी चीज़ को ना चिकन के अंदर मिक्स कर लिया है और जब ये फ्राई हो गए ना रोल्स तो ये खुद ही मेल्ट हो जाएगी। चीज़ आपने कौन सी यूज़ करनी है? चीज़ आपने चेडर चीज़ यूज़ करनी है। अब यहाँ पे मैंने अनाया वाले भी बना लिए थे, जो ब्रेड बच गई थी उसके मैंने राउंड शेप में, बॉल्स की शेप में भी बना लिए थे। और फिर ऐसा कैसे हो सकता है एक चीज़ बने और वो ट्राई ना हो, तो ट्रायल के लिए हमने थोड़े से फ्राई करके खा के देखे थे और इतने कमाल ये बने थे ना कि मेरे पास तो इसकी तारीफ़ के लिए वर्ड्स ही नहीं है। तो आप भी इसको ज़रूर रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, अपने बच्चों के लंच बॉक्स के लिए दीजिएगा। इसको आप फ्रीज़ करके पंद्रह से बीस दिन तक बआसानी रख सकते हैं। इतने ये चीज़ी क्रीमी, मतलब क्या इसकी तारीफ़ करें। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।